अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, I hope आप सब ठीक होंगे। लास्ट वीक हमने इंटीग्रेशन के कुछ टॉपिक कवर किए थे जिसमें हमने सिंपल इंटीग्रेशन देखी थी और विद फार्मूला सॉल्व किया था। सिंपल इंटीग्रेशन देखी थी विद फार्मूला उसको सॉल्व किया था और, और सब्सटीट्यूशन मेथड देखा था। अब हम देखते हैं कि integration by parts को कैसे सॉल्व किया जाता है और ये कब अप्लाई किया जाता है। Integration by parts का जो प्रीवियस क्लास इंटरमीडिएट में आपने जो देखा होगा वो ये देखा होगा जो मैंने मेंशन किया सामने, integral u v d x is equal to u integral of v d x minus integral of bracket d u upon d x integral v d x d x. लेकिन इसी फॉर्मूले की शॉर्ट फॉर्म अब हम यूज़ करेंगे, integral of u d v is equal to u v minus integral of v d u. ठीक है, अब हम एक क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं। पहले तो हम ये भी देखेंगे कि ये अप्लाई कब किया जाता है। Evaluate integral of x sine x d x. जब भी कोई इंटीग्रेशन का क्वेश्चन आता है तो हम ये देखते हैं कि हमारे पास ये क्या सिंपल मेथड से या किसी फॉर्मूले से तो सॉल्व नहीं हो रहा। तो सिंपल मेथड तो एक्स की पावर एन है या फंक्शन के साथ उसका डेरिवेटिव होना, इस तरह का कोई फार्मूला अप्लाई करके हम सॉल्व करें। लेकिन हमने देखा कि x की पावर n का फार्मूला भी नहीं बन रहा और साथ ही साइन एक्स को सपोज़ करें तो x derivative नहीं होता या x को सपोज़ करें तो साइन एक्स से उसका डेरिवेटिव नहीं होता। फिर हमने ये देखा कि ये दोनों फंक्शन डिफरेंट फंक्शन है, एक अलजेब्रिक फंक्शन है और एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। जब दो डिफरेंट फंक्शन आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हों और वो किसी फार्मूले से सॉल्व ना हो, डायरेक्ट फार्मूले से सॉल्व ना हो रहे हों, तो हम उसको integration by parts से सॉल्व करते हैं। अब हमारे पास integration by parts में ये दो फंक्शन है, तो एक फंक्शन u होता है और एक v function होता है प्रीवियस फार्मूले के लिहाज से। लेकिन अभी जो हमने फार्मूला यूज़ करना है ये वाला फार्मूला, इस फार्मूले में सिर्फ हमें u चाहिए, बाकी पूरे क्वेश्चन को हम क्या कह देंगे dv। तो u भी हम इन दोनों में से कौन से फंक्शन को लें, तो उसके लिए हम इस वर्ड की अरेंजमेंट पे जाते हैं। इस वर्ड की अरेंजमेंट क्या है, पहले सबसे पहले देखें आपके पास ये L log function, I inverse function, A algebraic function, T trigonometric function, E exponential function, log inverse algebraic trigonometric exponential. इस ऑर्डर में जो फंक्शन हमारे पास पहले आएगा उसे हम u suppose करेंगे और जो फंक्शन बाद में आएगा उसे हम v suppose करते हैं, पहले भी पहले वाले फॉर्मूले के लिहाज से। लेकिन अब क्योंकि हमें सिर्फ u चाहिए तो हम क्या करेंगे, इस अरेंजमेंट में जो पहले आ रहा है फंक्शन उसको हम क्या कहेंगे u, बाकी पूरे क्वेश्चन को हम dv कह देंगे। चलें हम देखते हैं अब ये दो तरह के फंक्शन है हमारे पास, एक अलजेब्रिक और एक ट्रिग्नोमेट्रिक। तो अब इस अरेंजमेंट में देखें, पहले अलजेब्रिक आ रहा है फिर ट्रिग्नोमेट्रिक आ रहा है। तो अलजेब्रिक फंक्शन you के इक्वल हो जाएगा, बाकी पूरा क्वेश्चन डी वी के इक्वल हो जाएगा। Let u is equal to x comma d v is equal to पूरा क्वेश्चन लिख देंगे साइन एक्स डी एक्स। और यहाँ पे एक बात याद रखनी है कि u को हमेशा डिफ्रेंशिएट करेंगे और dv को हमेशा इंटीग्रेट करेंगे। तो u को जब मैं डिफ्रेंशिएट करूँगा तो du is equal to d x हो जाएगा, यानी d u upon d x is equal to one होगा, तो वो डी एक्स जाके उधर वन के साथ मल्टीप्लाई होकर d u is equal to d x बना। और डी वी को हमेशा इंटीग्रेट करना है, इंटीग्रेट करेंगे तो इंटीग्रेट में ये डी वी इंटीग्रल we हो जाएगा is equal to sine x का इंटीग्रल माइनस कॉस एक्स हो जाएगा। अब इसको हम हमने फॉर्मूले में पुट करते हैं। फॉर्मूला क्या है, u d v integral is equal to u v minus integral of v d u. इसमें अगर हम पुट करें, यू क्या है हमारे पास एक्स, वी क्या है हमारे पास माइनस कॉस एक्स, फिर आपके पास क्या है माइनस फॉर्मूले का, फिर इंटीग्रल वी क्या है माइनस कॉस एक्स, और डी यू किसके इक्वल है डी एक्स के। अभी ये कंप्लीट क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ क्योंकि हमें एक इंटीग्रेशन नज़र आ रही है, कंप्लीट इंटीग्रेशन सॉल्व करनी है। तो माइनस एक्स कॉस एक्स और minus minus plus integral of cos x d x हो जाएगा। तो ये minus x cos x plus cos x का इंटीग्रल क्या होता है साइन एक्स प्लस सी। ये हमारे पास इसका फाइनल आंसर आ गया। जब भी दो डिफरेंट फंक्शन आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो वो बाय पार्ट से सॉल्व करेंगे। ये हमारे पास डायरेक्ट बाय पार्ट्स का फार्मूला अप्लाई किया हमने, जो कि शॉर्ट फॉर्म है यू वी डी एक्स की, जो कि फार्मूला क्या है ये आपके सामने नज़र आ रहा है, u d v is equal to u v minus integral of v d u. तो इससे हमने ये फाइनल आंसर निकाला है। Thank you.